Cement concrete in foundation work. देखिए सबसे पहले cement concrete in foundation work जब हम मेजर करेंगे तो कितना करना है ये पता करना पड़ेगा, ठीक है। होना तो किससे, सीमेंट कंक्रीट से, मतलब सीमेंट, सैंड, ग्रेवल, पर अभी हमें रिसोर्सेज नहीं निकालना है, सीमेंट कितना लगना है ये सब करेंगे रिट एनालिसिस में। यहां पर ये करना है कि जो वर्क है सीमेंट कंक्रीट फाउंडेशन वर्क वो कितना करना है वो निकालना है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो भी सीमेंट कंक्रीट फाउंडेशन वर्क है सबसे पहली चीज तो वो बल्कि वर्क होगा, मतलब उसका कुछ ना कुछ लेंथ होगा, कुछ ना कुछ विड्थ होगा और उसका कुछ ना कुछ क्या होगा, थिकनेस होगा, यानी कि डेप्थ होगा। लेंथ कितना होगा भैया, जितना भी आपका फाउंडेशन की लंबाई है उतने पूरे में ही करना पड़ेगा। तो this will definitely be equal to the length of footing और लेंथ ऑफ ट्रेंच। जितना गड्ढा करा उसकी जो भी लंबाई है उसमें पूरा फाउंडेशन वर्क होगा। सीमेंट कंक्रीट का विड्थ कितना होगा, जो भी आपका विड्थ ऑफ ट्रेंच होगा, गड्ढा कितना चौड़ा है यहां पर, उतना ही में पूरा आपका सीमेंट कंक्रीट फाउंडेशन वर्क होगा। अब बात आती है थिकनेस की। थिकनेस वेरी करती है work to work, thickness fix नहीं है। सीमेंट कंक्रीट फाउंडेशन वर्क की थिकनेस फिक्स नहीं होती है, वेरी करती है। सर क्यों? सपोज मान लीजिए कहीं पर किसी बिल्डिंग में, बड़ी बिल्डिंग है, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग है, लोड ज्यादा है, मिट्टी कमजोर है तो थोड़ा मोटा रखना पड़ेगा। अगर लोड कम है, मिट्टी स्ट्रॉन्गर है, स्टीफ है, सॉइल स्टीफ है, तो आप कम भी रख सकते हो। मतलब it depends on the field condition to field condition. इसलिए वो वहां पर जो बनाने वाला जो मैसन है, जो कारीगर है, जो लेबर है या जो कॉन्ट्रैक्टर है, वो खुद वहां पे ऑन द स्पॉट डिसाइड करेंगे। बट यहां पर as per the Indian standards कुछ थिकनेस के एक जनरल गाइडलाइन दी गई है। मैं अब वो गाइडलाइन आपसे डिस्कस करने जा रहा हूं जो कि पूछी जाती है कि सीमेंट कंक्रीट फाउंडेशन वर्क की थिकनेस फिक्स तो नहीं है, बट फिर भी कितनी ले सकते हैं, अब वो ले सकते हैं, मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूं। इसकी जो थिकनेस है वो जनरली या तो 25 सेंटीमीटर लेते हैं या तो 40 सेंटीमीटर के आसपास लेते हैं। जब भी 25 सेंटीमीटर मोटा सीमेंट कंक्रीट फाउंडेशन वर्क किया जाएगा तो ऑब्वियसली बात है अगर पतला रखा है तो थोड़ा सा कंक्रीट हमें स्ट्रॉन्गर रखना पड़ेगा। एक बात मैं आपको और बता दूं कि जब भी कहीं भी सुपर स्ट्रक्चर में आरसीसी वर्क होगा तो वो एम पंद्रह, एम ट्वेंटी, एम ट्वेंटी फाइव का हम जनरल इस्तेमाल करेंगे।
एम पंद्रह भी ले लो। पर जब भी हम फाउंडेशन के अंदर आरसीसी वर्क करेंगे या सपोज मान लीजिए मैं बोलता हूं सीमेंट कंक्रीट वर्क करेंगे, तो कभी भी यहां पर हम डिजाइन मिक्स पे जाएंगे ही नहीं, ना तो हम एम पंद्रह पे जाएंगे। हम जनरली यहां पर लो स्ट्रेंथ कंक्रीट का इस्तेमाल करेंगे। लो स्ट्रेंथ कंक्रीट को हम बोल सकते हैं आपके ऐसे कंक्रीट जिनका स्ट्रेंथ काफी कम है, जैसे एम साढ़े सात और एम पांच। एम साढ़े सात और एम पांच आपके नॉमिनल मिक्स कंक्रीट है, और नॉमिनल मिक्स कंक्रीट का जो यूज है वो इन आपके बोल सकते हैं इंफीरियर वर्क में ही आता है। और इंफीरियर वर्क का मतलब है फाउंडेशन वर्क, जहां पे उतना ज्यादा स्ट्रेंथ की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि यहाँ पे साइज काफी अच्छा बड़ा है तो हम ज्यादा स्ट्रेंथ की रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो यहां पर हम जनरली एम साढ़े सात या एम पांच का इस्तेमाल करते हैं। ये भी क्वेश्चन आता है कि एम साढ़े सात और एम पांच कहां पे इस्तेमाल करते हैं, फाउंडेशन वर्क के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब इन दोनों में से किसमें आएगा हमें यह भी याद रखना एग्जाम के अंदर कि 25 में साढ़े सात लें कि 40 में साढ़े सात लें, तो आप ध्यान रखिएगा जहां पे थिकनेस कम है वहां ताकत क्या लगेगी ज्यादा। तो यहाँ पे हम जो कंक्रीट इस्तेमाल करेंगे वो होगा एम सेवन पॉइंट फाइव, और जब थिकनेस थोड़ी ज्यादा है तो हम थोड़ा कमजोर कंक्रीट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी हम इस्तेमाल करेंगे एम फाइव। आप सभी को पता होगा एम साढ़े सात का मतलब होता है, फिर भी मैं एक बार बता देता हूं। एम साढ़े सात वह कंक्रीट होता है जिसमें उसकी 28 डेज की जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होती है, संपीड़न सामर्थ्य होती है, अभिलाक्षणिक सामर्थ्य होता है, characteristic compressive strength after 28 days, वो साढ़े सात मेगापास्कल होता है। और वह कंक्रीट जिसका 28 डेज बाद कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ 5 मेगापास्कल है, उसे हम एम फाइव कंक्रीट के नाम से जानते हैं, where M stand for the mix. M साढ़े सात में सीमेंट सैंड ग्रेवल का प्रपोर्शन क्या होता है आप सभी को पता होगा। मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पर जो प्रपोर्शन है वो है one is to four is to eight, आप सभी को पता होगा। और एम पांच में जो है वो है one five is to ten, मतलब जितना सीमेंट होगा उसका 4 गुना सैंड और उसका 8 गुना ग्रेवल, और जितना सीमेंट होगा उसका 5 गुना सैंड और 10 गुना ग्रेवल। तो ये हो गया हमारा information about the cement concrete foundation. यहां से आपको क्या समझ में आया कि सीमेंट कंक्रीट फाउंडेशन वर्क में लेंथ, विड्थ, थिकनेस तीनों वेरी कर सकते हैं, बल्कि वर्क है। हाँ, जनरल गाइडलाइन अवेलेबल है, पर ये मान के नहीं चलना है कि यही जो थिकनेस है वही फिक्स्ड है। ये फिक्स्ड नहीं, जनरल गाइडलाइन है, मतलब ये ले सकते हो पर थिकनेस वेरी कर सकती है। अगर आप 30 सेंटीमीटर चाहो तो भी ले सकते हो, आप चाहो तो 10 तो 10 भी ले सकते हो। जनरल क्राइटेरिया ये है। और यहां पर इस कारण से सीमेंट कंक्रीट फाउंडेशन वर्क को क्यूबिक मीटर में मेजर किया जाएगा, यानी unit of measurement cement concrete foundation work का क्यूबिक मीटर है।
अब हम आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्क की तरफ। अभी हमने जो वर्क डिस्कस कर लिए वो है earth work in excavation and filling. अगला जो हमने डिस्कस करा वो है हमारा नेक्स्ट इज <clears throat> सॉलिंग वर्क, और फिर उसके बाद जो हमने डिस्कस करा वो है सीमेंट कंक्रीट इन फाउंडेशन। अब इसके बाद थोड़ा ऊपर बढ़ते हैं। देखिए जो मैंने आपको डायग्राम बताया और जिस तरह से मैं आपको समझा रहा हूं उससे आपको याद रखने में काफी आसानी रहेगी, रिटेंटिविटी काफी अच्छी रहेगी, क्योंकि मैं डायग्राम बनाने के बाद पहले तो मैं आपको सारे वर्ड बता दिए, वर्ड्स कौन कौन से, वर्ड भी आप सारे वर्ड से पहले फेमिलियर भी हो गए, और फिर मैं नीचे से स्टार्ट कर रहा हूं, यानी कि अगर हम समझें तो हम खुद फील भी कर सकते हैं कि हाँ अच्छा हमने पहले गड्ढा कर लिया, फिर गड्ढा करने के बाद अब हमें अगर मिट्टी कमजोर है तो ईंटों की लेयर लगा ली, फिर वो भी हो गया तो अब हम सीमेंट कंक्रीट फाउंडेशन वर्क कर दिया, अब हम ईंटों से फुटिंग बनाएंगे या प्लिंथ बनाएंगे। तो हम इमेजिन करते जा रहे हैं कि हाँ हमारे एक गड्ढा और एक घर बनना बनना धीरे धीरे स्टार्ट होते जा रहा है। तो इसलिए मैं नीचे से उस तरह से मैं आपको उसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अब यहाँ पर जो आप देखेंगे तो ब्रिक वर्क कौन कौन सा, एक तो ये मैसनरी वर्क है। मैसनरी वर्क का मतलब है चिनाई कार्य। चिनाई कार्य जो है वो दो प्रकार से हो सकता है, आपका स्टोन से भी हो सकता है और आपका ब्रिक से भी हो सकता है। मैसनरी वर्क का मतलब होता है कि जो भी आपके बिल्डिंग यूनिट्स होते हैं, बिल्डिंग यूनिट्स का मतलब है जैसे कि स्टोन्स और जैसे कि ब्रिक्स, उन सभी का एक पर्टिकुलर फैशन या ऑर्डर में अरेंजमेंट करना, उसी वर्क को बोलते हैं चिनाई कार्य या मैसनरी वर्क। आप पत्थर से भी चिनाई कार्य कर सकते हैं और ब्रिक्स में भी कर सकते हैं। जैसे पुराने महल, कुछ मंदिर, ये सब स्टोन के अरेंजमेंट से बनते हैं तो उसे स्टोन मैसनरी बोलेंगे, और हमारे घर ये ब्रिक्स से बनते हैं तो उन्हें हम ब्रिक मैसनरी बोलेंगे। अगर अभी मैं एक जनरल बिल्डिंग प्रोजेक्ट की बात कर रहा हूं तो यहां पर जो मैं मैसनरी वर्क का मेरा मतलब है ब्रिक्स का, इसलिए उस वर्क को हम ब्रिक वर्क भी बोल सकते हैं और उसी वर्क को हम मैसनरी वर्क भी बोल सकते हैं। जब भी ये वर्क होगा तो इसमें जो मेन लेबर होगा, जो इसको बनाएगा, जो एग्जीक्यूट करेगा, देखिए जब फील्ड पे कंस्ट्रक्शन होता है तो कुछ ऐसे लेबर होती है, टुकड़ी होती है उनकी, जो सामान को लेके जाती है, रख के जाती है, उठा के लेके आती है, लेके जाती है, मतलब जो सामान का ढोने का काम करती है, उनको हम बोलते हैं मजदूर। ऐसे भी लेबर का ग्रुप होता है जो मटेरियल प्रिपेयर करता है, वहां पर मसाला बनाना, ब्रिक्स को रखना, पानी में डालना, गीला करना, सीमेंट घोलना, ये करना वो करना, उसको हम बोलते हैं वहां पर बेलदार। और ऐसा जो एग्जीक्यूट करता है, जो ईंटें लेगा, जो उसको एक मजदूर ईंट देगा, फिर ईंट को रखेगा, फिर वहां पे वो लगाएगा, फिर लेवलिंग देखेगा, वो होता है मैसन। तो मैसन ही वो है, मैसन का मतलब है मिस्त्री, तो मिस्त्री ही जनरली इनका अरेंजमेंट फाइनल एग्जीक्यूट करता है, इसलिए नाम हो गया मैसनरी वर्क। नेक्स्ट, तो अब यहां पर हमारा जो ब्रिक वर्क है वो फुटिंग का भी है, वो प्लिंथ का भी है और वो सुपर स्ट्रक्चर का भी है। पहला क्वेश्चन, क्या ब्रिक वर्क इन, अब जो यहां से पहला क्वेश्चन आएगा, मैं इतना जो आपका पूरा पार्ट है आपको समझा दिया, अब यहां से मैं ब्रिक वर्क स्टार्ट कर सकता हूं। तो यहां पर अगर अभी हम देखें तो जो ब्रिक वर्क है वो हमें कौन कौन से देखने को मिल रहे हैं? एक तो फुटिंग का दिख रहा है, एक हमें प्लिंथ का दिख रहा है, और एक हमें जो ब्रिक वर्क दिख रहा है वो किसका दिख रहा है? सुपर स्ट्रक्चर में हमें ब्रिक वर्क करना है। फर्स्ट क्वेश्चन जो एग्जाम में यहां से इस पोर्शन से उठ सकता है वो ये कि क्या तीनों का ब्रिक वर्क का मेजरमेंट एक साथ करेंगे, तो आप ये ध्यान रखिएगा फुटिंग और प्लिंथ का ब्रिक वर्क एक साथ मेजर करेंगे और सुपर स्ट्रक्चर का ब्रिक वर्क अलग मेजर करेंगे, यानी ये सेपरेटली किया जाएगा और वहां पर इन दोनों को हम कंबाइनली ले सकते हैं। जब हम इन दोनों को कंबाइनली लेंगे तो मैंने आपको बताया था कि फुटिंग और प्लिंथ दोनों को मिलाकर कंबाइनली सुपर स्ट्रक्चर कहा जाता है। इस कारण इस वाले ब्रिक वर्क का एक और नाम हो जाएगा ब्रिक वर्क इन सब स्ट्रक्चर। यानी जब भी हम ब्रिक वर्क का कैलकुलेशन करेंगे, चिनाई कार्य का कैलकुलेशन करेंगे, मापन करेंगे, तो सब स्ट्रक्चर का अलग और सुपर स्ट्रक्चर का अलग। सर रीजन क्या है? रीजन, इसका रीजन ये है, बड़ा सिंपल रीजन है। जब हम सुपर स्ट्रक्चर का कैलकुलेशन करेंगे तो वहां पे जो हम दीवार बनाएंगे उसमें हमें पेंटिंग भी करनी है, प्लास्टरिंग करनी है, तो वो जो वर्क है उसमें थोड़ी सी हमें जो क्वालिटी है, quality of material, quality of labour, degree of supervision थोड़ा अच्छा रखना पड़ेगा, क्योंकि एस्थेटिक की बात होगी। पर जब हम सब स्ट्रक्चर में वर्क करेंगे तो वहां पर उतना ज्यादा क्वालिटी की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि अंदर हम नीचे प्लास्टर की वहां पे जरूरत पड़ेगी नहीं, वहां हम कोई पेंटिंग करने वाली नहीं है। थोड़ा बहुत अगर ईंट थोड़ी खराब भी हमने ली तो चलेगा। मतलब कहने का मतलब यहाँ पर थोड़ा सा आपका जो क्लास ऑफ वर्क होगा, या मैं बोलूं तो क्वालिटी ऑफ जो वर्क होगा वो थोड़ा सा आप कम भी रख सकते हो, क्योंकि यहाँ कोई पेंटिंग वेंटिंग को दिखने थोड़ी वाला है, वो तो मिट्टी के अंदर या नीचे मकान के अंदर रहेगा। तो वहां पे हम थर्ड क्लास ब्रिक या सेकंड क्लास ब्रिक का भी इस्तेमाल कर लेंगे, या थर्ड क्लास ब्रिक का, या फोर्थ क्लास ब्रिक का, पर हमें यहां पर तो फर्स्ट क्लास या सेकंड क्लास ब्रिक का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो class of work, nature of work, quality of work का डिफरेंस है, तो Costing का भी अंतर आएगा, मटेरियल के रिसोर्सेस का, सब चीजों का अंतर है, इसलिए इनको हमें सेपरेटली मेजर करना ही पड़ेगा। नेक्स्ट, अब अगला जो क्वेश्चन यहां से आता है, तो सर अभी हम कौन सा वाला ब्रिक वर्क पढ़ रहे हैं, तो अभी हम जो ब्रिक वर्क समझने जा रहे हैं वो हम समझने जा रहे हैं brick work in super structure, sub structure. जो brick work in sub structure है इसका जो यूनिट ऑफ मेजरमेंट है वो है क्यूबिक मीटर, और जो brick work in super structure है इसका जो यूनिट ऑफ मेजरमेंट है वो भी है क्यूबिक मीटर। तो यहां से आपको सिर्फ ये बात ध्यान रखनी है। पहला क्वेश्चन आपसे पूछेंगे कि ब्रिक वर्क इन सब और सुपर ये दोनों साथ में करते कि अलग है, तो अलग अलग करेंगे। Brick work in sub structure में क्या आएगा, दो चीजें आएंगी, brick work in footing and brick work in plinth, तो दोनों को ही हम क्यूबिक मीटर में मेजर करेंगे। आपसे अगर आपको नहीं समझ में आए तो मैं आपको इस तरह से समझा सकता हूं कि जब भी हम एस्टिमेशन करेंगे तो brick work in sub structure एक हेडिंग होगी, उसके नीचे दो सब हेडिंग होगी, उसके दो सब हेड होंगे, brick work in brick work in footing, फिर उसमें आएगा brick work in footing number one, brick work in footing number two, brick work in footing number three, brick work in footing number four, और फिर नीचे लिखा रहेगा ब्रिक वर्क इन प्लिंथ। और फिर जब brick work in super structure की बारी आएगी तो वो अलग एक हेडिंग बना के होगा, मतलब this is another heading, heading number one, heading number two, और उसके दो सब हेड होंगे फुटिंग एंड प्लिंथ। नेक्स्ट, अब जब हमारा जो अगर आप इमेजिन करें तो हमने क्या क्या चीजें कौन कौन से वर्क डिस्कस कर लिए, तो उसको एक वर्क की तरह समझो कि हम खुद फील्ड पे वर्क करवा रहे हैं। तो हमने सबसे पहले गड्ढा करवा लिया, फिर अगर मिट्टी कमजोर है तो सॉलिंग वर्क कर दिया, ईंटों की लेयर बिछा दी, फिर हमने सीमेंट कंक्रीट फाउंडेशन वर्क कर दिया, फिर हमने यहां से लेकर यहां तक का पूरा ये ईंट बिछा दी, ये पूरा हमारा यहाँ पे मैसनरी वर्क हो गया। जो ब्रिक वर्क है वो किससे होगा, ईंटों के साथ में मोटार लगाया जाएगा और उससे हमारा पूरा मैसनरी वर्क होगा। यहाँ पर जो ये गेपिंग बचेगी, अगर आप इस बात को इमेजिन कर पाए, जो गेपिंग बचेगी यहाँ पर, इसको मिट्टी से भरना पड़ेगा, उसको हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। मिट्टी के भरने को हम क्या बोलते हैं, अर्थ वर्क इन फिलिंग। उसको भी हम क्यूबिक मीटर में मेजरमेंट करते हैं, पेमेंट परसेंटेज क्यूबिक मीटर है, और वो तभी कंसीडर करते हैं जब बिग प्रोजेक्ट हो और एक्सकेवेशन के साथ में उसको नहीं लेते, उसको अलग से करते हैं। ये हम समझ चुके हैं। यहां तक जब इतना इतना हो गया, आप इसी व्यू को, इसी व्यू को पूरे घर के प्लान में घुमा दो तो अगर आप देखोगे बीच बीच में जहां जगह बची है वहां पे खाली स्पेस बचा हुआ है, और आसपास का आप एक प्लॉट के बीच में खड़े हो तो आपके आसपास का पूरा एक जमीन से, जमीन से कुछ प्लिंथ यहां पर ऊपर उठ चुका है। आपसे प्लिंथ की थिकनेस भी पूछ सकते हैं, तो प्लिंथ की जनरल थिकनेस हम 15 या 30 या 45 सेंटीमीटर तक लेते हैं। तो आपसे ये भी पूछ सकते हैं मिनिमम थिकनेस ऑफ प्लिंथ क्या होगा, वो होगा 15 सेंटीमीटर। बाकी इसमें और अदर कन्वेंशंस और अदर नियम मैं आपको मिसलेनियस वाले पार्ट में बताऊंगा। Minimum thickness of plinth, minimum height of the plinth is 15 centimetre, मतलब 150 एमएम तो कम से कम मकान को जमीन से ऊपर उठाना चाहिए।
अब यहां पर अगर आप फील करें तो मतलब जो आप प्लॉट पे खड़े हैं वहां पे आपके आसपास जमीन से डेढ़ सौ एम एम या पंद्रह सेंटीमीटर तक आपका ईंट की ऐसी दीवार छोटी सी उठ चुकी है, आसपास पूरी खाली जगह है। अब यहाँ पर हमें क्या लगाना पड़ेगा, हमें यहाँ पे टाइल्स वाइल्स वो सब पूरा फ्लोरिंग करना पड़ेगा। तो पूरा तो फ्लोरिंग करेंगे नहीं, तो क्या करेंगे, यहाँ पर उतने उतने हाइट में और बीच में प्लॉट के इंटरनल एरिया में यहाँ पर हम मलबा भरेंगे। इस जो हम यहाँ पे मलबा भरेंगे तो उसको हम बोलेंगे प्लिंथ वर्क इन फिलिंग, तो उसको हम बोलेंगे प्लिंथ फिलिंग। तो हमारा अगला जो वर्क है वो है प्लिंथ फिलिंग। प्लिंथ फिलिंग को भी हम क्यूबिक मीटर के अंदर मेजर करेंगे और उसमें हम यहां पर भरने के लिए जो है बलास्ट का इस्तेमाल, ड्राई ब्रिक्स या हम बोल सकते हैं क्रश्ड ब्रिक्स, ईंटों का चूरा, इसका हम इस्तेमाल करेंगे। और जो भी हमारे पास अगर मिट्टी है तो मिट्टी को भी भर देंगे। जब वो सब पूरा वहां पे फिलअप कर देंगे तो फिलअप करने के बाद उसको पहले कॉम्पैक्ट करना पड़ेगा, तो अच्छे से वहां पर पानी डालकर और साथ में जो भी हमारे पास रेमर होते हैं कॉम्पैक्शन करने के लिए, उन रेमर्स का इस्तेमाल करेंगे और उसे हम अच्छे से कॉम्पैक्ट कर देंगे। तो अगर अब हम फील करें अब हम कहां पर पहुंच चुके हैं, तो हमारा ये सब पूरा इतना यहाँ तक तैयार हो चुका है। अब हमारा बलास्ट भी यहाँ पे पूरा प्लिंथ फिलिंग हो चुका है। अब क्या देखना है, अब हमें यहाँ पर जो भी अंदर आसपास यहाँ पर मिट्टी में पानी होगा, वाटर होगा, तो वो जो वाटर है वो यहाँ से अंदर आके सीप होते होते ड्यू टू कैपिलरी एक्शन, केशी तत्व के कारण अगर ऊपर चढ़ा तो अगर वो ऊपर आया और पानी नहीं रुका तो वो सुपर स्ट्रक्चर की दीवार में आ जाएगा। जहां पे हम रहते हैं उस आसपास दीवार में अगर नमी आ गई तो वहां पे फंगस डेवलप हो सकती है, अनहाइजीनिक कंडीशन, फिल्दी कंडीशन, बदबू, ये सब चालू हो सकता है। उसको अवॉइड करने के लिए हमें पानी के मूवमेंट को, अपवर्ड मूवमेंट को through the wall, through the bricks रोकना पड़ेगा। उसको रोकने के लिए मतलब पानी को रोकना, नमी को रोकना, पानी नहीं आ जाएगा, नमी आएगी, नमी को रोकना, नमी का मतलब है डैम, रोकना, चेक करना मतलब प्रूफ, और एक लेयर के माध्यम से रोकेंगे, लेयर का मतलब है कोर्स, इसलिए नाम हो गया डीपीसी, डैम प्रूफिंग कोर्स। यहां पर डैम प्रूफिंग कोर्स क्या है, उसमें सर क्या किया जाता है, अब हम उसके बारे में समझने चलते हैं, जो हमारा अब नेक्स्ट वर्क है। जो डैम प्रूफिंग कोर्स है इसके बारे में सभी लोग समझेंगे ध्यान से। D is means damp, damp का मतलब है नमी, प्रूफ का मतलब है प्रिवेंट करना, चेक करना, और कोर्स का मतलब है लेयर।
एक ऐसी लेयर लगाएंगे जो पानी या नमी के, नमी को ऊपर आने से रोकेगी। इसको सर क्या करते हैं, मतलब सर इसमें क्या लगाते हैं इस लेयर में? इस लेयर में सभी लोग ध्यान से समझेंगे, यहां पर या तो हम सीमेंट मोटार का इस्तेमाल कर सकते हैं या तो फिर हम यहां पर सीमेंट कंक्रीट का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों में से कोई भी आप एक चीज इस्तेमाल कर सकते हैं। सर अगर हमने सीमेंट कंक्रीट का इस्तेमाल करा तो क्या करना होगा, और सर अगर हमने सीमेंट मोटार का इस्तेमाल करा तो क्या करना होगा? यहां पर इसकी जो जनरल थिकनेस है वो दो प्रकार की ली जाती है। इसका यहां पर जो सीमेंट कंक्रीट हम लेंगे उसमें होगा सीमेंट, सैंड और ग्रेवल, और इसमें जो सीमेंट सैंड मोटार में होगा इसमें वो होगा, वो होगा सीमेंट सैंड। अगर आप सीमेंट सैंड लेंगे प्रपोर्शन रखना होगा वन इज टू टू, और अगर सीमेंट सैंड ग्रेवल लेंगे तो प्रपोर्शन रखना होगा one is to one and half is to three, एक डेढ़ तीन। अगर यहां पर सीमेंट मोटार हम लेंगे तो इसमें यहां पर जो हमें थिकनेस लेनी है वो हम लेंगे ढाई सेंटीमीटर, और इसमें जो हम थिकनेस लेंगे वो दो सेंटीमीटर है। सर हम कैसे याद रखेंगे? देखो ये तो आपको याद रखना ही है, one is to two N, एक डेढ़ तीन, सिंपल है। सर ढाई और दो भूल गए तो एग्जाम में पूछते हैं कि अगर सीमेंट कंक्रीट लिया तो thickness of cement concrete DPC work, thickness of cement sand mortar DPC work कैसे याद रखेंगे? देखिए सीमेंट कंक्रीट में सीमेंट सैंड एंड ग्रेवल, पत्थर रहेंगे, मतलब ग्रेवल आ रहे हैं मतलब पत्थर रहेंगे, बालू है, सीमेंट है, पत्थर भी है, पत्थर होंगे तो थोड़ा सा मोटा रखना पड़ेगा लेयर, तो ढाई सेंटीमीटर। और सीमेंट से उस मोटार के अंदर खाली सीमेंट सैंड रहेगा तो उसमें पत्थर नहीं आएंगे, तो हमें इतनी मोटाई की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो वो दो सेंटीमीटर के अंदर भी हो जाएगा। नेक्स्ट सर इसका यूनिट ऑफ मेजरमेंट क्या होगा? तो जब भी हम डीपीसी वर्क को मेजर करेंगे तो मेजरमेंट करने के दौरान हमें लेंथ, विड्थ और क्या लेना पड़ेगा, थिकनेस। यहां पर इसका जो लेंथ है वो किसके बराबर होगा? ऑब्वियसली बात है पूरे घर में जितनी जितनी जगह दीवार है उतनी उतनी जगह आपको इसका वो रखना पड़ेगा, तो ये तो आपका क्या हो जाएगा, लेंथ ऑफ वॉल बोल सकते हो, जहां जहां दीवार आ रही है वहां वहां पे पूरी लेंथ पे होगा। विड्थ कितना होगा, इसकी जो विड्थ होगी वो आपके प्लिंथ के विड्थ के बराबर हो सकती है, मतलब इतनी विड्थ, तो जो भी विड्थ है वो यहां पर हो जाएगी आपकी विड्थ ऑफ द प्लिंथ, उतना पूरी विड्थ में आपको करना पड़ेगा।
थिकनेस, इसकी जो थिकनेस है वो all over India as per the Indian standard जो दी गई है वो फिक्स्ड है। मतलब इसकी थिकनेस या तो लेंगे ढाई या तो लेंगे दो, इसके अलावा कोई और थिकनेस नहीं लेनी है। डीपीसी वर्क की थिकनेस फिक्स्ड है। यहां पर सिर्फ हमें रोकने के लिए चाहिए, अगर इतना है तो हमें इतने में काम हो जाएगा और ये करना है तो इतने में हो जाएगा। मोटाल लोगे तो दो ही लेना है, कॉर्नर करोगे तो ढाई लेना है, मतलब इसकी थिकनेस फिक्स्ड है। मतलब ये वाला जो वर्क है ये सरफेस वर्क की तरह ट्रीट किया जाएगा। इसमें एक डायमेंशन हो गया फिक्स्ड और दो ही वेरी करेंगे। तो जब भी हम डीपीसी वर्क मेजर करेंगे हमें सिर्फ लेंथ और विड्थ ही कैलकुलेट करना है, थिकनेस की जरूरत नहीं होगी। इसलिए डीपीसी वर्क किसमें मेजर किया जाए पूछा जाए तो आपका जवाब क्या होगा, स्क्वायर मीटर। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। डीपीसी वर्क का यूनिट ऑफ मेजरमेंट होगा स्क्वायर मीटर। तो अभी हमने ये देखा कि जो डीपीसी वर्क है उसको हम किस में मेजर करते हैं, तो डीपीसी वर्क की जो थिकनेस है वो ढाई सेंटीमीटर है अगर सीमेंट कंक्रीट से कर रहे हैं, और अगर सीमेंट मोटार से कर रहे हैं तो दो सेंटीमीटर है। अब हमें इसमें यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा जाता है, हमें ये देखना है कि जो डीपीसी वर्क है वो कहाँ कहाँ प्रोवाइड नहीं करते। तो सपोज मान लीजिए मैं आपको जो बिल्डिंग है अगर उसके प्लान की बात करूं, ये एक्सकेवेशन का प्लान था जो भी हमने पहले देखा था, ये सपोज एक बिल्डिंग का प्लान है ऊपर का टॉप व्यू, यानी कि ये हमारी सुपर स्ट्रक्चर वॉल है। तो मान लीजिए यहां पर इतने पोर्शन में प्रपोज्ड है कि यहां पर डोर आएगा, यहां पर प्रपोज्ड है कि विंडो आएगी, यहां पर प्रपोज्ड है कि वेंटिलेटर आएगा या वेंटिलेशन आएगा, और इतना जो पोर्शन है ये हम ओपन पोर्शन रखना चाहेंगे। मतलब यहां पर ये जो इतना पूरा पोर्शन है यहां पर आपका ये ओपन स्पेस है, यहां पर वॉल कंस्ट्रक्ट नहीं होगी और ये आपका यहां पर वरांडा आएगा। तो अब हम डीपीसी कहां कहां पे नहीं करेंगे, तो हम कुल मिलाकर डीपीसी वहां पे प्रोवाइड नहीं करेंगे जहां पर दीवार नहीं आनी है। तो अब वेंटिलेशन जो होगा वो ऊपर होगा पर नीचे तो दीवार होगी, विंडो जो होगी वो बीच में होगी पर नीचे तो दीवार होगी। तो जहां पे डोर होगा वहां पे डोर जहां पे होगा वहां पे दीवार नहीं आएगी और वहां पे टाइल्स लगी होगी, तो वहां पे अगर पानी आएगा भी तो ऊपर नहीं आ पाएगा, क्योंकि वहां पे नीचे क्या प्रोवाइड होगा, डोर के नीचे टाइल्स, टाइल्स के नीचे क्या होगा, सीमेंट कंक्रीट, तो पानी ऊपर आ नहीं पाएगा। और जो वरांडा वाला पोर्शन है वहां पर भी क्या होगा, आपका जो प्लिंथ फिलिंग में जो आपने बलास्ट फिल किया है, जो बलास्ट है उसके ऊपर सीमेंट कंक्रीट फ्लोर और उसके ऊपर टाइल्स। तो आपको यहां पर डीपीसी प्रोवाइड नहीं करना और यहां पर डीपीसी प्रोवाइड नहीं करना। जो भी आपके दरवाजे होते हैं, सपोज मान लीजिए आपका दरवाजा है, तो दरवाजे में ये जो पोर्शन होता है, इस पोर्शन को, इन दोनों पोर्शन को हम बोलते हैं जैम।
ये जो पोर्शन होता है इसको हम बोलते हैं सॉफिट, और जो ये नीचे वाला बॉटम पोर्शन होता है इसको हम बोलते हैं सिल। सिल मतलब चौखट। तो यानी डीपीसी वर्क कहां प्रोवाइड नहीं करनी है, तो डीपीसी वर्क वेंटिलेटर के यहाँ पे देंगे, वेंटिलेशन के यहाँ पे देंगे, विंडो के यहाँ पे देंगे, जहां जहां भी दीवार आनी है वहां पे भी डीपीसी दिया जाएगा। बस हम डीपीसी कहां प्रोवाइड नहीं करेंगे, at the sills of doors and the sills of the ventilation, sills of the ventilation is at the sills of doors and at the veranda, open space जो होगा वहां पे हम कभी भी डीपीसी प्रोवाइड नहीं करेंगे। तो DPC is not provided at the sills of doors, और जो भी वरांडा, कॉरिडोर, ओपन एरिया आपका होगा वहां पे डीपीसी प्रोवाइड नहीं की जाएगी। तो ये आपको ध्यान रखना है कि at the sills of doors और आपका जो भी ओपन एरिया जहां पर आएगा, यानी जैसे वरांडा, कोर्टयार्ड या कॉरिडोर, वहां पे डीपीसी प्रोवाइड नहीं करना है। बाकी विंडो के नीचे और वेंटिलेशन के नीचे और जहां भी दीवार बनेगी वहां पर हम डीपीसी वर्क प्रोवाइड करेंगे।